प्यारे दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप अपना स्ट्रैमिना इंक्रीज कर सकते हो स्ट्रैमिना का मतलब है कि आप किसी काम को तितनी जाला देर कर सकते हो तथा इससे आप में एक ऐसी शक्ति ड्वेल्प होती है जिससे आप कोई भी काम कर सकते हो तो उस चैमिना को ड्वल्प करना, उसको ब्रीट करना, उसको इंक्रीज करना बहुत ही आपशक है क्योंकि इससे हमें confidence फ्राप्त होता है जिससे हम दुनिया को बदल सकते हैं, जिससे हम success फ्राप्त कर सकते हैं चाहे आप कोई भी काम करते हो, चाहे आप athlete हो, चाहे आप body building के professional हो, businessman हो, या कोई भी educator या student हो हार काम में आप को सेंशक्ती चाहिए, तथा किसी काम को बहुत ज़्यादा तेरे तक करना होता है तो इस stamina को कैसे increase किया जाए, आज हम ये जानकारी आपको बताएंगे देखिए, प्यारे दोस्तों, इसके 5 step है, जो first step है, start, take breaks and again start यह है पहला step है, जिससे आप अपना stamina increase कर सकते हो, कोई भी काम बस start करते हो तथा उस काम को धीरे से आपने start करना है, उसमें कुछ break अखिए, फिर start कीजिए फिर break अखिए उस activity में, फिर start कीजिए अब बार बार break देना, बार बार start करने में क्या होगा, कि हमारा जो mind है, यार हमारा जो brain है, उस चीज़ को याद कर देगा तो हमारे दिमाग में उस चीज़ का note हो जाना, उसमें वो capacity अपने आप ही पहला होती जाएगी ability अपने आप ही वो उसको observe करता हैगा आपने just start करना है, एक mind को focus के रियूप में उस काम को start करना है एक target fix करना है कि मैंने इतनी race लगानी है या जिम में इतने waiting उठानी है तो जैसे जैसे आपने start किया, उसमें कुछ rest दिया, फिर start किया ऐसे ही आपने पहले एक दिन, दो दिन, दस दिन, एक मेना, एक साल तक आपने ऐसे start किया तो यकीन मानिये कि आप खुद को ऐसा महसूस करेंगे कि जैसे कि यह सब कुछ normal है तता आपका automatically कई गुणा stamina बढ़ जाएगा अगर आप दो साल से लगाता है, start करते हो, rest देते हो, फिर start करते हो, wait को तो हो सकता है, 10 गुणा capacity आप में already increase हो जाए सिर्फ first step को follow गरने से Second, find other sport देखिए, यह मान के चलिए कि इस अंसार में हम perfect नहीं है जब हम perfect नहीं हैं, तो हमें दूसरों की sport चाहिए सपोर्ट तब तर नहीं मिलती है, जब तक हम दूसरों को sport ना दे तो हमेशन ही याद रखिए, दूसरों को आप sport दीजे, आपको sport मिलती जाएगी अगर आज आपने सूच लिया कि किसी को मैंने sport देनी है तो आपको भी sport मिल लीगी, तो sport से क्या होगा कि जैसे आपको sport मिलती है, जैसे आपने pull up करना है तो एक विक्ति और मिले, तो आप जहाँ pull up कर सकते हो, तथा अपना stamina pull up में बना सकते हो, ऐसे आपने weight lifting करनी है, bench press मारनी है, अगर एक lifting के और sport मिल जाएगी तो आप जो stamina मनाना चाहते हो, मालो कि आपने 100 kc की bench press करनी है, तो बहुत असानी से आप लिगा सकते है ऐसे आपने पढ़ना है, बहुत साई चीज़ें जो याद करनी होती है, अगर आप दूसरों को सुमाते हो, वो आपसे सुनता है, तो हो सकता है कि इससे आप better remembering कर सको, तो हमें हर हालत में दूसरों के sport तक लेनी है, तो sport के बदले में sport देनी है, तो इस तरह से यह सिल्साय चलेगा और आपका stamina हालत में increase होगा ही, तीसरी बात है, make your mind positive, हमेशा ही अपना mind positive रखिये, क्योंकि जब जब आप यह सोचते हो कि मेरा stamina नहीं बना, मुझ में वो capacity नहीं है, मुझ में वो weakness है, तो यकीन मानिए आपकी weakness बढ़ रही है, जैसे ही आपने सोचा कि नहीं मैं न कड़ चुकी है, इसके दुले में आप यह सोचिए हाँ, मैं कर सकूँगा, कोई बात नहीं, फेल हो चुका हूँ, कोई बात नहीं, इसके बात जूद भी मैं करूँगा, yes, इससे मैं करूँगा, तो यह जो आपकी mind की positivity है, यह है आप में stamina को increase करने में मदद करेगी, जाए चाहे दिल हो, चाहे रात हो, चाहे सुभा का टाइम हो, दुबैर का टाइम हो, हर वक्त आपनी positivity ही सोचना है, yes, मैं improvement की तरफ जा रहा हूँ, तो improvement आपके पास अपने आप ही आएगी, तो यह जो mind है ना, तो अपने आप ही वो चीज़ें इस संसारी आजाती है, and fourth, collect ideas of making stamina, दुनिया में बहुत सारी ideas है, एक blank paper लीजिए, उस ideas को लिखना स्टार्ट कीजिए, जैसे एक idea मैं बतायता हूँ, अगर आप उस environment में ज्यादा से ज्यादा रहते हैं, जहाँ disturbance नहीं है, जहाँ destruction नहीं है, तो आप अपने काम में focus लगा सकते हो, तो आपका strength ना बढ़ेग this is a one idea, जो आप copy में note कर सकते हो, ऐसे ही हजाँ idea है, फोर्म में जाएए, ब्लोग में जाएए, अपना एक ब्लोग समाएए, तथा हमेशा ही आप उन ideas को collect करते जाएए, तो आप एक ऐसी list अपने हाथों में, एक ऐसा हैसे अपने हाथों में पाएंगे, जिससे आप अपने स्ट्रेमिना को हजाँ तरिकों से increase कर सकते हूँ, तो यह कोई बहुत बड़ा project नहीं, बहुत बड़ा positive इसमें आ रहे है, इसलिए be happy है, जो रिक्ती positive होंगे वो तो खुश रहेंगे ही, तो आपने हमेशना ही खुश रहना है, खुश रहने के लिए कोई धन, दौलत नहीं लगती, सिर्फ इससे क्या है कि आपने वो environment बनाना है जिसमें आप खुश रहा सको, इसके मतलब यह है कि आप सोचो कम, महसूस ज़्यादा करों, लोगों की दुख तकलिफों में स्पोर्ड दो, उनके साथ हसिस और मजाक करते हो, तत्वा एक खुश रहा इनवार्मेंट बनाओ, उससे क्या होता है कि जो काम हम नहीं कर सकते हैं, खुशी के मख़ूद में वो काम कर सकते हैं, स जब आप स्माइल करते हो, मुस्कराते हो, आप के अंदर बहुत जाला ब्लर इंक्रीNews होने लग जाता है, जो वो ब्लर इंक्रीस हो जाता है उससे आप जो काम करना चाहूँ, वो सफ़र ही होगा, उससे आपो बहुत जाला स्ट्रेमिन मिलेगा, तो आज से हम खुश रहे ह हर हालत में दुख, तकलीफ जितना हो उसे बहुत ही शांती से सहन करें, धेरी सहन की कैपस्ट्री को बढ़ाएं, तो अपमेशा ही अपना इंवार्मेंट खुश्मा मनाएं, आपके खुशी से हजारों लोगों को खुशी क्राप्त हो सकती है, अगर आप दुखी हो तो आप दुख दे सकते हो, तो आपने डिसिजन लेना है, आपने क्या करना है, ये पांच चीज़े हमेशा ही याद रखिए, कि हमने अपने इस चैमिना को कैसे बढ़ा है, ओके थेंक्यू वेरी मच्च